हेलो फ्रेंड मैं एसन प्रजापती एस बीडियो में आपका स्वागत करता हूँ फ्रेंड जैसा कि आप देख रहे हैं या बियाच्चू बियासी इंट्रेंस में पूछे गए कोशन्स है और बहुत ही इंपॉर्टेंट कोशन्स हैं तो फ्रेंड अगर अभी तक आपने हमार चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज आप मारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि इस चैनल पर आपको आपके कंपाटिशन से संबढ़ने बहुत ही अच्छ अच्छे वीडियों मिल जाएंगे तो फिर आए सुरू करती हैं पहला कोशन पहले कोशन में कह रहा और यहां पर यह question जो दूसरा देखे है यह question बहु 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 दोजार अठार में पूछा गया है तो यहां पर question कह रहा है कि if in a tangle a b c angle c not equal to 90 degree and a square minus b square upon a square plus b square equal to sin a minus b upon sin a plus b then the relation in a and b option दिया हुआ है 3a equal to b a equal to 2b 2a equal to b और a equal to b तो यह आप ही लोगों में से किसी ने comment करकर बोला था कि सर जी question यह 18 में पूछा गया है और इसको जो है कि बताया जाए और यह question देखें सबसे पहले पहला question तो यहां पर solution up first दिखेंगे यहां पर given जो दिया हुआ है यहां पर दिया हुआ है sin x plus y upon sin x minus y equal to a plus b upon a minus b यह दिया हुआ है tan x upon tan y की value पूछ रहा है तो यहां पर सबसे पहले हम लोग component and dividendo method means योगांतरा नुपात का formula लगाएंगे दोनों साइड में योगांतरा नुपात का हम लोग यहां पर formula component and dividendo method यूज करेंगे तो देखेंगे यह method क्या काता है यह sin x plus y plus sin x minus y upon यहां पाजरा देखेंगे sin x plus y minus sin x minus y देखेंगे यहां पर जो हर है इसको अंस में जोडा गया और अंस में से फिर हर को घटाया गया ठीक ऐसा ही process इधर भी करना पड़े जैसे देखेंगे a plus b है तो इसको लगाईए उपर plus करिए a minus b upon a plus b और इसमें से नीचे वाले को minus करिए जो process यहां पर लगाना है वही process इधर भी लगा देना है अब देखेंगे यहां पर sin x plus y और sin x minus y यहां पर जब formula लगाएंगे sin a plus b का formula लगाएंगे तो देखेंगे इस तरस हो जाएगा sin a cos b plus cos a sin b और यहां पर जब देखेंगे sin a minus b का formula लगेगा तो यहां पर लगेगा sin a cos b minus cos a sin b ठीक इसी तरसे यहां पर भी इन दोनों में formula लगाएंगे sin a plus b और sin a minus b का तो यहां पर जब देखेंगे sin a cos b plus cos a sin b और यहां पर minus है तो minus हो जाएगा और देखेंगे यह क्या हो जाएगा sin a cos b और यह minus वाला क्या हो जाएगा plus cos a sin b और यहां पर देखेंगे यह b से b कट जाएगा a a मिलकर 2 a हो जाएगा और यहां पर देखेंगे a से a कट जाएगा और नीचे बचेगा 2 b और यह 2 से 2 फिर कट जाएगा और यहां पर जब हम लोग देख रहे हैं तो यह cos a से कट जाएगा और यहां पर कौन किस से कट रहा है, sin x cos y, sin x cos y से ऐसे कट जाएगा, तो उपर से यह दोनों मिलकर देखेंगे, मिल जाएगा, 2 sin x cos y upon, और नीचे से क्या मिलेगा, 2 cos x sin y, equal to a by b, और देखेंगे, 2 से 2 कट जाएगा, sin x upon cos x, यह भुजाएगा 10, देखेंगे, इसको इस तरह से लिख देगे, ऐसे देखेंगे, sin x upon cos x, into cos y upon sin y, equal to a by b, तो देखेंगे, यह क्या हो जाएगा, tan x, और यहां पर यह क्या हो जाएगा, काट y, equal to a by b, तो यहां से यह हो जाएगा, tan x upon, काट को नीचे ले ले लेंगे, तो tan y, equal to हो जाएगा, a by b, तो इस तरह से tan x upon tan y, equal to a by b, means option b, correct हो जाएगा, अब आते हैं, question number 2 पर, question number 2 कह रहा है, कि in a triangle, a, b, c, angle c not equal to 90 degree, angle c को 90 degree नहीं लेना है, और यह दिया हुआ है, तो solution of, question to, given, यहां पर दिया हुआ है, a square minus b square upon, a square plus b square equal to, sin a minus b upon, sin a plus b, तो देखेंगे, यहां पर side दिया हुआ है, यह क्या है, tangle के sides हैं, हो जाए हैं, तो इनको angle में जब बदलेंगे, तो a की जगा, a की जगा रखेंगे, k sin a, और b की जगा रखेंगे, k sin b, तो जब यह यहां पर apply कर देंगे, तो यह पूरा angle में बदल जाएगा, तो यहां पर जाद दिखेंगे, k square sin square a minus k square sin square b upon k square sin square a plus k square sin square b, और यहां पर यहां से हो जाएगा, sin a minus b upon sin a plus b, इस तरह से, अब यहां पर देखेंगे, k square k square से सब कड़ जाएगा, और यहां पर बच्ची का क्या, sin square a minus sin square b upon sin square a plus sin square b equal to sin a minus b upon sin a plus b, अब देखेंगे, यहां पर sin square a minus sin square b का formula लगता है, और यह formula क्या देता है, यह formula देगा, sin square a minus sin square b, तो यह देगा, sin a plus b, और दूसरे bracket में देगा, sin a minus b upon, यहां से देखेंगे, यह तो ऐसे ही रहेगा, sin square a plus sin square b, और इस side से इसको खिसका कर, इस side में ले लिजिए, तो यह देखेंगे, यह minus हो गया, minus sin a minus b upon sin a plus b, और इक्वल टो 0, अब इसमी से, देखेंगे, sin a minus b यहां पर है, sin a minus b यहां पर है, इन दोनों में से sin a minus b common ले लिजिए, तो यहां पर जब sin a minus b को common ले लेंगे, तो यहां पर bracket के अंदर बचेगा, sin a plus b upon sin square a plus sin square b, और यहां से बचेगा, minus 1 upon sin a plus b, और is this equal to 0, तो जब this into this equal to 0 है, तो इसको जब 0 की equal कर लेंगे, तो यहां से result आएगा, देखेंगे, यहां पर लिखेंगे, when sin a minus b equal to 0, देखेंगे, एक बार इसको equal to 0 लेंगे, एक बार इसको equal to 0, तो this implies sin a minus b equal to 0 है, तो a minus b equal to sin 0, means a minus b equal to 0, means a equal to b, इस तरह से अगर देखेंगे, तो absentee d correct हो जाएगा, अब यहां से अगर हम इसको, अगर इसको हम लोग 0 की equal करते हैं, तो देखेंगे कि क्या आता है, तो यहां से इसको 0 की equal भी करके हम लोग देख सकते हैं, अब जब इस bracket को हम लोग 0 की equal लेंगे तो यहाँ पर देखेंगे sin a plus b upon sin square a plus sin square b minus 1 upon sin a plus b equal to 0 और यहाँ पर इस तरसे हो जाएगा sin square a plus b minus sin square a minus sin square b whole upon sin square a plus sin square b into sin a plus b equal to 0 और इसको इसके equal to 0 कर लेंगे तो यहाँ से देखेंगे इस तरस हो जाएगा sin square a plus b minus sin square a minus sin square b equal to 0 और इन दोनों परदों को उस side में ले चलेंगे और देखेंगे sin a plus b को लिख सकते हैं pi minus देखेंगे इसको लिख देंगे pi minus c angle a plus b की जगा हम लिख सकते हैं pi minus c और इसको उस side में जब ले चलेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा sin square a plus sin square b और इसकी जगा हम लोग लिख सकते हैं देखेंगे pi minus c means sin c तो यहाँ पर लिख देंगे sin square c equal to sin square a plus sin square b अब इसकी जगा लिखेंगे k c square small c square equal to k b square और plus k k a square यहाँ रहेगा k a square plus k k square कर लेंगे k square b square और k square k square से कट जाएगा तो c square equal to a square plus b square तो this implies इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यहाँ हुआ कि this implies angle c equal to 90 degree जबकि इसमें कहा है कि angle c 90 degree नहीं होना चाहिए इसलिए option d ही correct होगा